आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। If under root 126 multiplied by under root 63 multiplied by root 45 is divided by root 147 multiplied by root 243, तो हमारी जो वैल्यू है वो क्या आएगी? वैल्यू ऑफ एक्स पूछ रहे हैं तो एक्स यही होगा, है ना। तो चलिए इसकी वैल्यू देख लेते हैं क्या आएगी। तो यहाँ पे चार ऑप्शन हमें दिए हैं, वी विल सी कौन सा वाला ऑप्शन ज़्यादा सही बैठ रहा है, है ना। तो उसको सॉल्व करने से पहले चलिए एक एक नंबर पे हम अपना फोकस करते हैं। For example under root one twenty six, right. तो अंडर रूट 126 पे चलिए देखते हैं इसको हम किस तरीके से लिख सकते हैं, राइट। ओके, तो देखिए 126 को लिखा जा सकता है 7 मल्टीप्लाइड बाय 9 मल्टीप्लाइड बाय 2, है ना। इस तरीके से 126 को हम लिख सकते हैं, राइट। ओके, अब देखिए इसमें 9 बाहर आ जाएगा और बन जाएगा 3, 3 रूट फोर्टीन आ गया इसका मतलब आंसर, है ना, यही होगा। हम क्या रिकैलकुलेट भी कर सकते हैं, 14 को 9 से मल्टीप्लाई करने पे 126 आता भी है, राइट। ओके, तो अंडर रूट 126 पे हमने काम कर लिया। अब आ जाते हैं अंडर रूट 63 पे। अंडर रूट 63, तो ये तो साफ साफ दिख रहा है हमें सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री होता है, है ना। तो यहां से क्या बाहर आ जाएगा, यहां से बाहर आ जाएगा थ्री रूट सेवन, है ना, आ जाएगा। ओके, अब अगला नंबर हमारा क्या है, अंडर रूट फोर्टी फाइव। तो अंडर रूट फोर्टी फाइव क्या होता है, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, है ना। तो यहाँ पे क्या नंबर फिर से देखिए 9 अंडर रूट दिख गया तो थ्री रूट फाइव आ गया, है ना। अब आ जाते हैं अगले नंबर पे जो कि है 147, राइट। 147 का अंडर रूट। तो देखिए अगर सारे डिजिट्स को हम ऐड करें, फोर प्लस वन फाइव और फाइव प्लस सेवन ट्वेल्व, यानी ये 3 से डिविजिबल है 147, है ना। तो जब हम इसको 3 से डिवाइड करेंगे तो ये आंसर आ जाता है 49, और 49 को हम क्या लिख सकते हैं, सेवन इंटू सेवन, है ना। तो इसका मतलब ये सेवन रूट थ्री लिखा है, रिपीट हो रहा है तो बाहर आ जाएगा अंडर रूट के, है ना। तो 147 का भी हमें एक आइडिया मिल गया। और 243 लास्ट जो हमारा नंबर है उसको भी देख लेते हैं, अंडर रूट 243।
इसको हम लिख सकते हैं, देखिए 243 लिखा है, राइट। सो अगर हम ऐड करें तो सबका डिजिट्स का सम 9 आ रहा है, इसका मतलब 243 हमारा 3 से डिविजिबल है, है ना। तो ये आ जाएगा 3 से जब डिवाइड करेंगे हम तो 3 इंटू एटी वन आता है, राइट। तो 81 को मैं 9 इंटू 9 लिख सकता हूँ, तो यहाँ से ये आंसर क्या मिल जाएगा, नाइन रूट थ्री का। ओके, तो अब जो हमारी ओरिजिनल यहाँ पे हम लोगों का एक्सप्रेशन है, उन नंबर्स को मैं ये एक्चुअल इन वाले नंबर से चेंज कर रहा हूँ। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले let us create a fraction. मैं थोड़ा नीचे कर दे रहा हूँ उसको। Okay okay, let me create a line first. Okay, तो ये हमने फ्रैक्शन बना लिया। तो देखिए पहला नंबर हमारा रूट वन ट्वेंटी सिक्स लिखा है, उसको मैं थ्री रूट फोर्टीन लिख सकता हूँ, है ना। ओके, सो यहाँ लिख देते हैं three under root fourteen multiplied by दूसरा नंबर है sixty three which can be written as three root seven, three root seven multiplied by तीसरा नंबर क्या है फोर्टी फाइव, तो रूट फोर्टी फाइव को थ्री रूट फाइव लिख सकते हैं, थ्री रूट फाइव। अब इस पूरे को किससे डिवाइड करना है, वन फोर्टी सेवन यानी कि seven root three, seven root three, not seven but three multiplied by two forty three which is nine root three, है ना। ये क्या हो गया, नाइन रूट थ्री। ओके, अब हम इसे जब सॉल्व करेंगे तो देखिए क्या आएगा। सबसे पहले तो वी कैन क्लियरली सी कि 9 और ये दोनों 3 कैंसल हो रहे हैं, है ना। सिमिलरली रूट थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो 3 आ जाएगा और ये वाला 3 कैंसल हो रहा है। तो इतनी चीज तो हमें डायरेक्ट ही दिख रही है। बाकी चीजों को चलिए अभी for the sake of simplicity लिख लेते हैं। क्या है ये, under root fourteen multiplied by root seven multiplied by root five divided by seven, है ना, ये लिखा है, ठीक। ओके, तो अब देखिए सबसे पहले तो root fourteen into root seven को मैं क्या लिख सकता हूं, इसको मैं लिख सकता हूं root seven into seven into two, है ना, एक ही बात है दोनों, राइट। तो हमें ये साफ दिख रहा है कि under root seven into seven into two ये क्या बन जाएगा, सेवन रूट टू, है ना। इसको जब हम बाहर निकालेंगे, दो सेवन है तो बाहर निकालने पे आ जाएगा सेवन रूट टू। अब हमें दिख रहा है कि ये वाला सेवन भी कैंसिल हो गया और आंसर में हमारे क्या आ गया, अंडर रूट टेन, राइट। तो ऑप्शंस में अगर हम देखें तो ऑप्शन नंबर 2 में अंडर रूट टेन लिखा हुआ है, इसका मतलब this is the correct answer, right. So I hope you guys understood. बड़ा ही basic सा क्वेश्चन था ये। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।